गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं शिवम आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी के अपने YouTube channel The Fire Study पर। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता होगा कि इस समय दिन में ग्यारह बजे एक वीडियो आती है और रात में नौ बजे एक वीडियो आती है। जीके की सात शाम में आती है और करंट अफेयर्स की वीडियो दिन में आती है। तो आज हम लोग करने वाले हैं मार्च महीने के तीसरे सप्ताह की करंट अफेयर्स, जिसमें मैं आपको 15 मार्च से लेकर 22 March 2019 तक महत्वपूर्ण करंट करंट अफेयर्स की बात बताऊंगा, जो आपके परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज का पहला प्रश्न, मॉन्स्टर वेतन सूचकांक रिपोर्ट 2019 के अनुसार भारत में पुरुष और महिलाओं के बीच जो अनुपात है, वेतन का जो अंतर है वो कितना है? पुरुष और महिलाओं के बीच वेतन का अंतर कितना है, किसकी रिपोर्ट के अनुसार? मॉन्स्टर वेतन सूचकांक रिपोर्ट 2019 के अनुसार। इसका जो सही उत्तर है वो है उन्नीस प्रतिशत। अगर देखा जाए मॉन्स्टर वेतन सूचकांक रिपोर्ट के अनुसार तो महिलाओं और पुरुषों में जो वेतन का अंतर है वो है उन्नीस प्रतिशत का भारत में। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस देश की प्रधानमंत्री जुहा सिपिला ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? तो विश्व का सबसे खुशहाल देश यानी फिनलैंड, जहाँ की राजधानी है हेलांसिकी, हेलांसिंकी, और ये यूरोप का बहुत ही अच्छा देश है और पूरे विश्व का सबसे खुशहाल देश है। अगर वहीं बात की जाए भारत की खुशहाली में, तो इस बार भारत पिछली साल की अपेक्षा सात पायदान नीचे अगर 140 स्थान पर आ गया है ग्लोबल हैप्पीनेस इंडेक्स में, जी एच आई में। अगला क्वेश्चन, दस मार्च को फिलिस्तीन का प्रधानमंत्री किसे नियुक्त किया गया है? जिसका सही उत्तर है मोहम्मद सताया। मोहम्मद सताया को दस मार्च 2019 को फिलिस्तीन का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है। चलिए आगे का प्रश्न देखते हैं। सिप्री सिप्री द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार हथियारों का आयात करने के मामले में भारत का कौन कौन सा स्थान है? सिप्री ने एक रिपोर्ट जारी किया है जिसमें बताया है कि सऊदी अरब विश्व में सबसे ज़्यादा हथियारों का आयात करता है, उसके बाद दूसरा स्थान पर भारत, अपना देश भारत है, यानी दूसरा। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एनटीपीसी के लिए, आप लोग तैयार कर लीजिए। और आने वाला एग्जाम जो आपका अठारह अगस्त को सीएपीएफ का है, उसकी भी तैयारी साथ साथ हम लोग करते रहेंगे। और दो जून को आपकी यूपीएससी की एग्ज़ाम है। और बाकी जो मई के लास्ट में आपको कैलेंडर आ जाएगा यूपी द्वारा, यूपी गवर्नमेंट द्वारा कि आपका यूपी पीसीएस का जो दो हज़ार उन्नीस का प्रीलिम्स कब होगा, जब उसकी अधिसूचना आएगी, नोटिफिकेशन मैं आपको वीडियो डालकर बताऊंगा। तो आप लोग बिना टेंशन लिए आराम से पढ़ाई कीजिए एनटीपीसी की, सीएपीएफ की, जो अभी आपकी आगे परीक्षा है एनटीपीसी और सीएपीएफ। बाकी आपके बैंकिंग्स और आरआरबी की तैयारी जो लोग करें उन लोग के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। तो सिप्री ने जारी किया है रिपोर्ट, कहा है उसमें कि सऊदी अरब विश्व का सबसे ज़्यादा हथियार आयात करने वाला देश बन गया है। और अगर वही बात की जाए भारत की, तो यह जो है सबसे ज़्यादा आयात लेता है, मतलब सामान खरीदता है हथियार, दूसरे स्थान पे भारत है। आगे क्वेश्चन देखते हैं हम लोग।
दिल्ली सरकार ने बस स्टॉप और बसों की रियल टाइम लोकेशन प्रदान करने के लिए कौन से मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है? तो आपको पता होगा दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल, जिन्होंने एप्लीकेशन लॉन्च किया है, उसका नाम है one Delhi. One Delhi one Delhi के जरिए आप जो है अब बस जो D T D C low floor की बसें दिल्ली में चलती हैं, वन एप्लीकेशन वन दिल्ली के माध्यम से आप पता लगा सकते हैं कौन सी नंबर की बस कहाँ पर इस समय है, और ये एप्लीकेशन हर 45 मिनट पर अपडेट किया जाएगा। अगला क्वेश्चन, हाल ही में अमेरिका की खिलौने बनाने वाली कंपनी मेटल कंपनी ने किस भारतीय खिलाड़ी को बार्बी डॉल बनाई है? एक हमारी जो यूएस की एक कंपनी है जो खिलौना बनाती है, मेटल कंपनी, उसने जो है दीपा कर्माकर जो भारत की जिम्नास्टिक प्लेयर हैं, इनका जो है बार्बी डॉल बनाए हैं। अगला, कौन सा बैंक छः ट्रिलियन रुपए के बाजार पूंजीकरण को पार करने वाला देश का पहला बैंक बन गया है? तो बहुत से लोग सोच रहे होंगे S B I, S B I है क्योंकि सबसे बड़ा बैंक, नहीं है, ऐसा नहीं है। ये बन गया है H D F C bank, जो कि भारत का पहले दूसरा पब्लिक सेक्टर का सबसे बड़ा बैंक था। अब जो है पैसों के मामले में, पूंजी के मामले में ये छः ट्रिलियन क्रॉस कर चुका है। इसकी टोटल पूंजी 6.06 ट्रिलियन रुपए है। अगर बात कही जाए कि अगर जो H D F C bank में जितना पैसा है, अगर इस पैसे से भारत में इतनी लागत की कोई कंपनी हो तो ये भारत की तीसरी सबसे बड़ी कंपनी होगी। अब आप जानना चाहेंगे कि भारत की पहली, दूसरी और तीसरी तीनों कंपनी मैं आपको बता देता हूँ। पहले पर हैं, आप सबको पता होगा, one and only mister Anil Ambani, sorry Mukesh Ambani, उनके भाई अनिल हैं वो पीछे हैं। मुकेश अंबानी जो कि जियो के फाउंडर, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड इसके मालिक हैं मुकेश अंबानी है, जो पहले स्थान पर, इनकी संपत्ति आठ दशमलव पाँच जीरो ट्रिलियन रुपया है। और दूसरे नंबर पे टी सी एस यानी टाटा कंसल्टेंसी सर्विस, और आप सबको पता होगा जे आर डी टाटा इसके फाउंडर थे, और ये जो है टी सी एस दूसरे स्थान पर है, इसकी कुल संपत्ति सात दशमलव चार आठ ट्रिलियन रुपये। और तीसरे पे H D F C bank, इसका कुल जो है छः दशमलव जीरो सिक्स ट्रिलियन रुपये। और एच डी एफ सी का जो मुख्यालय है मुंबई है। H H D F C के एम डी और सी ई ओ जो हैं आदित्य पुरी हैं। इतनी जानकारी आप लोग को जाना चाहिए, इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन, किस बैंक ने सत्तर वर्ष से अधिक उम्र के लोगों के लिए डोर स्टेप बैंकिंग सेवा शुरू की है? तो इसका सही उत्तर है, अब यहाँ आता है S B I. S B I का पूरा नाम होता है State Bank of India. S B I के चेयरमैन रजनीश कुमार। एस बी आई की स्थापना 1955 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। और अब ये बैंक जितने भी लोग सत्तर वर्ष से अधिक उम्र के हैं उनके लिए डोर स्टेप बैंकिंग मतलब दरवाजे पर जाने की सुविधा, दरवाजे पर जा जाके उनके बैंकिंग काम को करेगा। कौन सा बैंक होगा? भारत का पहला डोर स्टेप बैंक एसबीआई यानी भारतीय स्टेट बैंक होगा। अगला क्वेश्चन, शांति विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी ऑफ पीस ने हाल ही में किस भारतीय को मानद डॉक्टरेट की उपाधि दे दी है? किस विश्व, किस विश्वविद्यालय ने? शांति विश्वविद्यालय ने, यूनिवर्सिटी ऑफ पीस ने दिया है भारत के तेरहवें उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू को डॉक्टरेट की उपाधि दे दी है, मानद डॉक्टरेट की उपाधि दे दी है। अब जो है वेंकैया नायडू अपने सामने नाम के आगे डॉक्टर एम वेंकैया नायडू लिख सकते हैं। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस देश में हुए एयरलाइंस क्रैश के चलते कई देशों में बोइंग सात सौ सैंतीस मैक्स विमानों का प्रयोग पर रोक लगा दी है? तो मैं आपको बता दूं कि अभी हाल ही में इथोपिया, जो कि अफ्रीकन कंट्री का एक देश है जिसकी राजधानी अदीस अबाबा है, यहाँ पर एक हादसा हो गया था जिसमें आपको पता होगा कि काफ़ी लोग मारे गए थे। तो बोइंग बोइंग सतहत्तर एयरप्लेन क्रैश होने के नाते अब जो है इथोपिया में बोइंग सात सौ सैंतीस मैक्स विमान की उड़ान पर रोक लगा दी गई है। और इथोपिया जो है अफ्रीका महाद्वीप का एक देश है। आपको बता दूं कि जो बोइंग सेवेंटी सेवन था, बोइंग सतहत्तर था, उसको भी अमेरिकन कंपनी ने उस एयरलाइंस को भी बनाया था, बोइंग सतहत्तर को। अगला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ यानी I T U international telecom union दक्षिण एशिया में अपना पहला क्षेत्रीय कार्यालय किस देश में बनाएगा? तो ये अपने देश में बनाएगा, भारत में बनाएगा। कहाँ? भारत। भारत की राजधानी नई दिल्ली। तो I T U यानी दक्षिण एशिया में अपना पहला हेडक्वार्टर जो खोलेगा वो भारत में, रीजनल सेंटर खोलेगा, इंडिया में खोलेगा I T U अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईसीसी ने विश्व कप 2019 के लिए किस वेबसाइट होस्टिंग कंपनी को अपना आधिकारिक प्रायोजक बनाया है? तो इसको सही उत्तर है गोडैडी। आप लोग देखते होंगे गोडैडी, गोडैडी के थ्रू जो है आप होटल कहीं जा सकते हैं, ट्रेवल, बहुत सारी चीज़ें गोडैडी के थ्रू आप कर सकते हैं। तो आईसीसी ने, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने 2019 में जो वर्ल्ड कप होगा इंग्लैंड और वेल्स में खेला जाएगा 2019 में वर्ल्ड कप, तो उसके लिए आधिकारिक जो वेबसाइट की होस्टिंग की है उसका नाम है गोडैडी। आपको बता दूं कि आईसीसी का मुख्यालय दुबई में है। आईसीसी के चेयरमैन सस-, मनोहर शशांक, शशांक मनोहर है और आईसीसी के सीईओ अभी हाल ही में नियुक्त किए गए हैं मनु साहनी हैं। और अभी एक बात और इंपॉर्टेंट जान लीजिए कि आईसीसी में शामिल होने वाला, आईसीसी का सदस्य बनने वाला 105वां देश बन गया है अमेरिका, यूएस, यूएसए। अगला क्वेश्चन, भारतीय जीवन बीमा निगम LIC life insurance corporation of India के नए चेयरमैन कौन बन गए हैं? दोस्तों मैंने आपको एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने वर्तमान में भारत में कौन क्या है, अभी 30 अप्रैल तक का उसमें पूरा अपडेट है, तो अभी आप playlist में जाएंगे जीके स्पेशल वीडियो में, वहाँ से देख सकते हैं कि भारत में वर्तमान में कौ-, कौन क्या है। 100 से ज़्यादा महत्वपूर्ण मैंने लोगों के बारे में बताया है, वहाँ से आपके 4 से 5 प्रश्न एग्जाम में पूछे जाएंगे।
तो जो बन गए हैं एलआईसी के chairman M R Kumar. M R Kumar को बनाया गया है एलआईसी का चेयरमैन। एलआईसी का मुख्यालय है मुंबई में। एलआईसी का पूरा नाम life insurance corporation of India. इसकी स्थापना 1956 में हुई थी। अगला क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने राज्यों को किस संपत्ति के सार्वजनिक उपयोग की अनुमति दी है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है शत्रु संपत्ति। अब आप सोच रहे होंगे शत्रु संपत्ति कौन सी संपत्ति है, तो आपको बता दूं कि जब उन्नीस सौ बासठ में इंडिया चाइना का युद्ध हुआ था तो उसके बाद, युद्ध के बाद जो लोग देश को छोड़कर बाहर विदेश चले गए हैं, तब से नहीं आए हैं, अब उनकी संपत्ति पर सरकार जो है सार्वजनिक खर्च कर सकती है, सार्वजनिक उपयोग कर सकती है, वही होता है शत्रु संपत्ति। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने बॉम्बे गोल्ड कप हॉकी का खिताब जीता है? तो इसका सही उत्तर है इंडियन ऑयल। इंडियन ऑयल ने बॉम्बे गोल्ड कप हॉकी का खिताब जीता है इस बार 2019 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, आरबीआई ने निम्न में से किस बैंक को निजी क्षेत्र के बैंक की श्रेणी में रख दिया है, यानी प्राइवेट सेक्टर के बैंक में कौन से बैंक को रख दिया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बैंकिंग से, आपका इकोनॉमिक्स में ऐसे प्रश्न आए, आए पूछे जाएंगे। तो ये है आईडीबीआई बैंक, इंडियन, इसका पूरा नाम होता है आईडीबीआई का industrial development bank of India. Industrial development bank of India इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में और इसके एमडी और सीईओ हैं राकेश कुमार। अगला क्वेश्चन, 10 दिवसीय संयुक्त क्षेत्र प्रशिक्षण अभ्यास ए एफ इंडेक्स अफिंडेक्स 2019 का आयोजन कहाँ पर हुआ? जैसा कि आपको दिख रहा होगा, ए एफ, ए एफ का मतलब हो गया अफ्रीका, I N का मतलब हो गया इंडिया, तो अफ्रीका इंडिया ई एक्स का मतलब एक्सरसाइज, अफ्रीका और इंडिया एक्सरसाइज 2019 का आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका सही उत्तर है पुणे में, महाराष्ट्र का एक शहर है पुणे, और वहीं पर किया गया अफ्रीका इंडिया एक्सरसाइज 2019। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में भारत कौन सा देश वर्ष 2020 में अंडर 17 महिला फुटबॉल विश्व कप का मेज़बानी करेगा? तो 2020 में होना है अंडर 17, मतलब 17 साल से कम जो वुमेन्स हैं उनका फुटबॉल वर्ल्ड कप होगा। कहाँ खेला जाएगा? ये खेला जाएगा अपने देश में, भारत में, जिसकी राजधानी नई दिल्ली है। तो आप लोग याद कर लीजिए 2020 में जब अंडर 17 महिला फुटबॉल का फुटबॉल वर्ल्ड कप खेला जाएगा तो जो है इंडिया में खेला जाएगा। अगला क्वेश्चन, किसे 2018-19 के लिए सर्वश्रेष्ठ घरेलू जल शोधक यानी बेस्ट डोमेस्टिक वाटर प्योरिटी के रूप में पुरस्कार दिया गया है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है केंट आरओ। आप लोग देखते होंगे हेमा मालिनी जी ऐड करती हैं केंट आरओ का शुद्ध पानी मिनरल्स के साथ, तो यही केंट आरओ है जिसको 2018-19 के लिए बेस्ट डोमेस्टिक वाटर प्योरीफायर के लिए अवार्ड दिया गया है। सर्वश्रेष्ठ घरेलू जल शोधक अवार्ड दिया गया है 2019 में केंट आरओ को। आगे का प्रश्न देखते हैं, किस बैंक ने बिना कार्ड के नकदी निकासी यानी कैश विड्रॉल के लिए योनो कैश लॉन्च किया है? आप सबको पता होगा, आप लोग यूज़ करते होंगे। तो योनो कैश को लॉन्च किया है एसबीआई ने, यानी भारतीय state bank, state bank of India ने। और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के चेयरमैन हैं रजनीश कुमार। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में और एसबीआई की स्थापना हुई थी 1955 में। तो इतनी जानकारी यहाँ से हमें मिल जाती है। आगे का प्रश्न देखते हैं। निम्न में से किसे business line change maker of the year का अवार्ड दिया गया? किसे business line change maker of the year का अवार्ड दिया गया है? तो भारत के वित्त मंत्री अरुण जेटली को बिजनेस लाइन चेंज मेकर का अवार्ड दिया गया है और यह अवार्ड भारत के पूर्व प्रधानमंत्री 2004 से 2014 तक रहे प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी ने दिया है। अगला क्वेश्चन, किस कंपनी ने स्वच्छ भारत अभियान को बढ़ावा देने के लिए प्रोजेक्ट संगम को लॉन्च किया है? इसका सही उत्तर है माइक्रोसॉफ्ट। माइक्रोसॉफ्ट और माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक हैं बिल गेट्स और माइक्रोसॉफ्ट के जो सीईओ हैं वो हैं सत्या नडेला। और ये जो है दुनिया के सबसे जो इनके फाउंडर हैं बिल गेट्स, ये दुनिया के सबसे रिच पर्सन हैं, दूसरे सबसे रिच पर्सन हैं। पहले पे हैं जेफ बेजोस जो अमेजोन के मालिक हैं और दूसरे पे बिल गेट्स के और तीसरे पे वारेन बफेट जो कि एक बिजनेसमैन है ऑस्ट्रेलिया के। तो तीन लोग को आप लोग याद कर लीजिएगा, इन लोगों को फोर्ब्स में भी तीन स्थान मिले हैं टॉप थ्री में, तो इंपॉर्टेंट है। तो माइक्रोसॉफ्ट ने प्रोजेक्ट संगम लॉन्च किया है। अगला प्रश्न, सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में किस क्रिकेटर पर लगे आजीवन प्रतिबंध को हटा दिया है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है श्री संत। आप सबको पता होगा ये वही खिलाड़ी हैं जिनको हरभजन सिंह ने स्टेडियम में एक थप्पड़ मार दिया था और उसको लेकर काफ़ी विवाद चल रही थी। तो श्रीसंत को सुप्रीम कोर्ट से जो है आजीवन प्रतिबंध को हटा दिया गया है। इनका जो है आईपीएल फिक्सिंग में इनका नाम आया था क्रिकेट फिक्सिंग में, तो ये जो है हट गए हैं। अब इस समय ये मूवी बना रहे हैं और जो है चुनाव लड़ रहे हैं, दोनों काम साथ में कर रहे हैं। तो श्रीसंत आप याद कर रखिएगा इसको। अगला क्वेश्चन, हाल ही में ग्रेटा थुनबर्ग को शांति के लिए नोबेल पुरस्कार के लिए ग्रेटा थुनबर्ग, ग्रेटा थुनबर्ग को शांति के नोबेल पुरस्कार के लिए नामित किया गया है। इनका संबंध किस देश से है? मैं आपको बता दूं, अगर इस बार 2019 में शांति के लिए ग्रेटा थुनबर्ग को नोबेल प्राइज़ मिल जाता है तो ये जो है विश्व की सबसे युवा महिला या विश्व का सबसे युवा ऐसा बन जाएंगी कि जिनको नोबेल प्राइज़ मिलेगा। अगर तो ये जो है स्वीडन, स्वीडन से ही इनका संबंध है ग्रेटा थुनबर्ग का, और इनका जो है 2019 में शांति के लिए नोबेल पुरस्कार के लिए इनका नाम गया है। अब ये देखना ये दिलचस्प होगा कि इनको ये मिलता है कि नहीं। अब आपकी जानकारी, आप सोच रहे होंगे कि अभी कौन है पहले स्थान पे? अभी है वी आर डिस्प्लेस्ड पुस्तक की लेखिका और 2014 में शांति के लिए नोबेल पुरस्कार विजेता पाकिस्तान की समाजसेविका मलाला यूसुफजई। मलाला यूसुफजई, उनकी बहुत चर्चित पुस्तक थी वी आर डिस्प्लेस्ड, जिसको उन्होंने रिफ्यूजी गर्ल्स के ऊपर लिखा था।
अगला क्वेश्चन, मनोहर पारिकर के निधन के पश्चात गोवा के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ लिया है? आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि गोवा में अभी कुछ दिनों पहले मनोहर पारिकर, जो कि भारत के रक्षा मंत्री भी कभी थे और गोवा के मुख्यमंत्री थे, उनका बीमारी के चलते निधन हो गया। और अब उसके बाद गोवा के मुख्यमंत्री जो बने हैं प्रमोद सावंत। गोवा 17 March को मनोहर पारिकर का निधन हुआ, उसके बाद जो है गोवा के मुख्यमंत्री पद का शपथ लिए हैं जो है प्रमोद सावंत उनका नाम है। मृदुला सिन्हा ने इन्हें शपथ दिलाया जो कि वहाँ की राज्यपाल हैं और गोवा की राजधानी पणजी है। और समुद्री तट का जो सबसे कम भाग लगता है वो गोवा का ही लगता है। और विश्व इंडिया का सबसे अमीर राज्य गोवा है प्रति व्यक्ति आय के हिसाब से, और सबसे ज़्यादा शहरीकरण भी गोवा में है। ये सारी चीज़ें आप गोवा से संबंध में याद रखिएगा। और अभी हाल ही में अटल सेतु का जो उद्घाटन हुआ है, अटल ब्रिज जो बनी है 5.1 किलोमीटर का, वो भी जो है गोवा के मांडवी नदी के ऊपर बनी है। तो बहुत सारी चीज़ें गोवा से मैंने आपको बता दिया, सारी चीज़ें अगर आपको याद रहे तो अच्छी बात है, एग्जाम में आप अच्छा करके आएंगे। अगला क्वेश्चन, किस राज्य ने डिजिटल चुनावी साक्षरता को बढ़ावा देने के लिए I help I help पहल की शुरुआत की है? तो इसका सही उत्तर है असम। असम के मुख्यमंत्री हैं सर्वानंद सोनोवाल और असम की राजधानी है दिसपुर। और असम ने ही लॉन्च किया है I help, जिससे कि चुनावी साक्षरता को बढ़ावा दिया जा सके। दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, चुनाव आयोग के ऊपर चुनाव से संबंधित सत्रहवीं लोकसभा चुनाव से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न थे, स्टैटिक या करंट या जीके या पहले से संबंधित 1950 के बाद से लेकर अब तक जितने भी प्रश्न बनते थे टॉप 50 मैंने आपको बताया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 3 से 4 प्रश्न वहाँ से आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो आप लोग playlist में जाइए, जीके स्पेशल वीडियो में देख लीजिए, वहीं आपको मिल जाएगा वीडियो। आगे चलते हैं, फोर्ब्स द्वारा जारी सबसे अमीर खेल मालिकों की सूची में कौन किस टॉप पर है? तो जो फोर्ब्स ने सबसे अमीर खेल मालिकों की सूची दी है, इसमें ध्यान से क्वेश्चन को देखिएगा, सबसे अमीर खेल मालिक का पूछा गया है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वन एंड ओनली और इंडिया मुकेश अंबानी, भारत के सबसे धनी व्यक्ति और रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड के मालिक जो है मुकेश अंबानी को फोर्ब्स ने दुनिया का सबसे अमीर खेल मालिक बताया। और ये जो है मुंबई इंडियंस के कैप मुंबई इंडियंस के मालिक हैं। जो आईपीएल में एक टीम है मुंबई इंडियंस, उसी के मालिक हैं मुकेश अंबानी, और इन्हीं को फोर्ब्स ने दुनिया का सबसे अमीर खेल मालिक बताया है। अगला, March 2019 में भारत के पहले लोकपाल प्रमुख के रूप में किसे किसने शपथ लिया है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है पीसी घोष, यानी पिनाकी चंद्र घोष। जितनी भी वर्तमान में नियुक्तियां हुई हैं, जो भी अपॉइंटमेंट्स हुआ है लेटेस्ट दो, 2019 में 30 अप्रैल तक, मैंने उसका एक वीडियो बना दिया है, आप लोग playlist में जाकर तुरंत देख लीजिए, क्योंकि आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। डेली रात में जो वीडियो आती है बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो, उसको आप लोग मिस मत करिए, वहीं से आपका सिलेक्शन होना है। चलिए, तो पिनाकी चंद्र घोष, आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि भारत में पहली बार लोकपाल का गठन हुआ है और भारत के पहले जो लोकपाल बन गए हैं वो पीसी घोष यानी पिनाकी चंद्र घोष बन गए हैं। और इन्होंने इनको जो शपथ दिलवाया है वो किसने दिलवाया है?
भारत के राष्ट्रपति ने। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि एक लोकपाल में एक मुख्य लोकपाल होगा, बाकी उसके आठ और मेंबर होंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। ये जो आप देख रहे हैं आठ लोग लोकपाल में सदस्य होंगे और एक उसका मुखिया होगा जो भारत का लोकपाल होगा। तो इस तरीके से कुल मिलाकर आठ प्लस एक बराबर नौ सदस्य होंगे। अगर आपसे पूछ लिया जाए, करंट का मुद्दा है, यहाँ से प्रश्न बनना सौ परसेंट तय है, तो पूछ लिया जाए कि भारत के प्रथम लोकपाल पिनाकी चंद्र घोष, भारत के प्रथम लोकपाल को नियुक्ति किसने दी? राष्ट्रपति ने दी, और सभी आठों लोगों को भी राष्ट्रपति ने दिया। भारत के लोकपाल को शपथ किसने दिलाया? तो भारत के लोकपाल को, प्रमुख लोकपाल को जो दिलाया है राष्ट्रपति ने शपथ। बाकी जो इन लोगों को, आठों लोगों को, इन लोगों को शपथ दिलाया है लोकपाल पिनाकी चंद्र घोष ने और सदस्यों को। तो कुल मिलाकर नौ लोगों की ये सदस्यता होगी। इसमें एक, एक मुख्य लोकपाल होंगे और आठ जो है सदस्य होंगे लोकपाल के। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किसने श्रीनगर में जम्मू कश्मीर पीपुल्स मूवमेंट यानी जेकेपीएम नामक राजनीतिक पार्टी बनाई है? जम्मू कश्मीर पीपुल्स मूवमेंट, तो आप सबको पता होगा कि शाह फैसल ने जम्मू कश्मीर पीपुल्स मूवमेंट नामक नई राजनीतिक पार्टी बनाई है। अगला क्वेश्चन, भारत की पहली ट्रांसजेंडर चुनाव राजदूत कौन बन गई हैं? तो इसका जो सही उत्तर है वो है गौरी सावंत। गौरी सावंत जो है महाराष्ट्र में चुनाव राजदूत बनाई गई हैं और ये भारत की पहली ट्रांसजेंडर महिला हैं जिनको किसी पद पर नियुक्त किया गया। बाकी आपको मैंने बताया था कि संजना को यह मध्य प्रदेश की चुनाव राजदूत थी और जो है अप्सरा रेड्डी मैंने बताया था कि all India women's Congress party की जनरल सेक्रेटरी चुनी गई हैं। तो तीन लोग बड़े पद पर कार्यरत हैं, आप लोगों को याद रहना चाहिए, इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अब जो है ट्रांसजेंडर भी बहुत आगे आ रहे हैं। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस देश में आए इडाई चक्रवात, इडाई चक्रवात के कारण सैकड़ों लोगों की मौत हो गई है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है जिम्बाब्वे और नाइजीरिया, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका इसमें सही हो जाएगा। जिम्बाब्वे और नाइजीरिया दोनों ही अफ्रीका महाद्वीप के दे-, देश हैं और इन दोनों पर अभी हाल ही में इडाई चक्रवात आया था जिसमें काफ़ी लोगों की मौत हो गई थी। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, करंट अफेयर्स यानी एक मई में जो आज की घटना है वो ये हो रही है कि भारत में बंगाल की खाड़ी से उत्पन्न चक्रवात जिसका नाम फाना, फाना चक्रवात भी आने की संभावना है और भारत की तरफ से साइंटिफिक रीजन में हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है जिसमें तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश ये जैसे राज्य प्रभावित होंगे और हल्की बारिश की संभावना जताई गई है। तो इसलिए आप लोग जो किसान भाई हैं और जो लोग हैं अपने घर में जागरूक फैला दें कि वो अपने फसलों को जो कट गई हैं उनको अंदर कर लें जिससे कि उनको नुकसान ना हो। तो ये चेतावनी आज की डेट में आप लोग अखबार पढ़ लीजिएगा।
चलिए अगला क्वेश्चन, March 2019 में तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय संस्कृत सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ? इसका सही उत्तर है नेपाल, काठमांडू में। पिछली बार दोस्तों ये बहुत ज़्यादा पूछा गया था, क्योंकि पिछली बार हिंदी और संस्कृत, जब भी कोई अंतर्राष्ट्रीय हिंदी सम्मेलन या अंतर्राष्ट्रीय संस्कृत सम्मेलन हो तो आप लोग ज़रूर याद कर लीजिएगा। पिछली बार ऐसे मॉरिशस और कनाडा हिंदी और संस्कृत का सम्मेलन हुआ था, तो ये बहुत पूछा गया था। इस बार आपका पहला जो मैं बता दिया इंपॉर्टेंट है कि अंतर्राष्ट्रीय संस्कृत सम्मेलन 2019 का आयोजन नेपाल की राजधानी काठमांडू में किया गया, यानी नेपाल। तो ये नेपाल आपको पता होना चाहिए। और नेपाल में हाल ही में नियुक्त किए गए हैं वहाँ के सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस, उनका नाम जे बी राणा है, जे बी राणा है। तो नेपाल की राजधानी है काठमांडू। नेपाल की जो संसद का नाम है वो है राष्ट्रीय पंचायत, और वहाँ के पी शर्मा ओली वहाँ के प्रधानमंत्री और विद्यादेवी भंडारी वहाँ के राष्ट्रपति। ये सब आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन, एबेल पुरस्कार जीतने वाली पहली महिला कौन बन गई हैं? आप सबको बता दूं कि एबेल पुरस्कार जो है गणित का सबसे बड़ा पुरस्कार है, यानी मैथमेटिक्स के क्षेत्र में दिया जाने वाला ये सबसे बड़ा पुरस्कार है। और एबेल पुरस्कार 2019 की विजेता बन गई हैं, उनका नाम है करेन उहलेनबेक, करेन उहलेनबेक। और ये हैं अमेरिका की, ये हैं अमेरिका की और एबेल पुरस्कार पाने वाली पहली महिला भी बन गई हैं उरेन एहलबेक। इसके पहले पुरुषों को दिया गया था, लेकिन इस बार 2019 में पहली महिला बन गई हैं जिनको एबेल पुरस्कार दिया गया है, जो कि अमेरिका की हैं, करेन उहलेनबेक, उहलेनबेक। और इनको जो है मैथमेटिक्स के क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार दिया गया है, ये अमेरिका की हैं। चलिए आगे देखते हैं। दोस्तों मैं आपको बहुत आराम से क्वेश्चंस को बता रहा हूँ, भले ही टाइम लगता है, लेकिन आप लोग समझ जाएंगे और एग्जाम में गलती नहीं करेंगे। अगला क्वेश्चन, आज मैंने आपको टोटल 40 क्वेश्चंस करंट अफेयर्स के लिए हैं, 15 March से लेकर 22 March तक, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। और अगर आपने अच्छे से पढ़ लिया सारे, जितना भी मैं करंट अफेयर्स वीकली और मंथली कराते आ रहा हूँ, जनवरी का कराया मैंने, फरवरी का कराया, आपका कल March का खत्म हो जाएगा। बाकी मैंने मंथली वीडियो भी डाल दिया है playlist में, आप देख सकते हैं weekly and monthly current affairs का जो playlist है वहाँ से सारी वीडियो आपको मिल जाएगी एक सीरियल वाइज। बाकी जीके एंड स्पेशल वीडियो की एक playlist है, उसमें डेली रात को 9 बजे वीडियो आती है। मैं ऐसे वीडियो बनाता हूँ जहाँ से आपके 1, 2 या 4 नंबर की प्रश्न पूछा जाता है एग्जाम में, यही वीडियो मैं आपको रात को अवेलेबल कराता हूँ और दिन में करंट अफेयर्स की। तो दोनों वीडियो आप लोग देखना भूलिएगा मत, 11 बजे दिन में और रात को 9 बजे। अगला क्वेश्चन, दुनिया की सबसे बड़ी रेल कोच निर्माण फैक्ट्री कौन सी बन गई है? दुनिया की, तो ये बन गया अपना भारत, यानी चाइना को पछाड़ दिया है 2019 में भारत की इंटीग्रल कोच फैक्ट्री ने। ICF यानी इंटीग्रल कोच फैक्ट्री जो कि चेन्नई में है, और इसने दुनिया को पिछाड़ कर पहला स्थान हासिल कर लिया है रेल के डिब्बे का निर्माण करने में। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि जो भारत में T18 था, पहली इंजन रहित ट्रेन भारत की, उसका नाम बदलकर वंदे भारत एक्सप्रेस कर दिया गया है। और उस ट्रेन के जो कोच बने हैं वो भी इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई ने ही बनाए हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट दर्जा मिल गया ICG को, ICF को भारत में जो है टॉप कर दिया है रेल के डिब्बे बनाने में ICG मतलब ICF integral coach factory ने, चेन्नई ने। तमिलनाडु की राजधानी है चेन्नई।
इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग इसको तैयार एकदम कर लीजिए, सौ परसेंट ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। अगला क्वेश्चन, किस देश के राष्ट्रपति नूर सुल्तान नजरबायेव ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है कजाकिस्तान। कजाकिस्तान के 30 वर्षों तक लगातार जो है राष्ट्रपति रहे नूर सुल्तान ने, नजरबायेव ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है और उनके सम्मान में नूर सुल्तान जो है, नूर सुल्तान जी के सम्मान में कजाकिस्तान की राजधानी बदलकर अब नूर सुल्तान कर दी गई है। कजाकिस्तान की राजधानी जो है अब क्या हो गई है? अब हो गई है नूर सुल्तान हो गई है। तो आपसे जब भी पूछा जाए, क्योंकि ये करंट का है, इंटरनेशनल करंट अफेयर्स है, तो कजाकिस्तान की राजधानी हो गई अब नूर सुल्तान। अगला क्वेश्चन, चुनाव आयोग ने राजनीति राजनीतिक दलों को चुनाव से कितना समय पहले घोषणा पत्र जारी करने का आदेश दिया है? उनका जो मैनिफेस्टो है वो 48 घंटे पहले तक आ जाना चाहिए, तो 48 घंटा, इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा 48 घंटा। चलिए देखते हैं आज का आखिरी प्रश्न, लास्ट बट not least. और मैं बता दूं, जिन लोगों ने अभी तक The Fire Study channel को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दें, जिससे कि रात में 9 बजे वाली और दिन में 11 बजे वाली वीडियो का नोटिफिकेशन पा जाएं। दोस्तों दिन में दो ही वीडियो आएगी और दोनों वीडियो आधे आधे घंटे की होती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। अगर पूरे दिन में आप 24 घंटे में एक घंटे का समय निकालेंगे तो प्रतिदिन आपका 2 से 3 नंबर का वृद्धि एग्जाम में होना तय है। ये जितने भी क्वेश्चन है आप मिला लीजिए, जो लोग एग्जाम देते होंगे, जिनको पढ़ने में सीरियस होंगे, और अर्जी फर्जी लोग तो नहीं समझ पाएंगे, लेकिन जिनको भी थोड़ा बहुत सीरियस होंगे अपने पढ़ाई को लेकर, वो वीडियो को लाइक करते होंगे, वीडियो को शेयर करते होंगे और लोगों तक बताते होंगे मेरे चैनल के बारे में, आप सभी के अपने चैनल के बारे में कि The Fire Study पे सुबह ग्यारह बजे करंट की वीडियो आती है, रात में नौ बजे जी के स्पेशल की वीडियो आती है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होती है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न, विश्व खुशहाली रिपोर्ट के अनुसार भारत का रैंक क्या है? तो इसका सही उत्तर है 140। बहुत लोग 133 सोच रहे होंगे, लेकिन ये गलत है आपका। तो 2018 में भारत की रैंकिंग थी 133, लेकिन जो है 2019 में हो गई है 140। G H I global hunger index, मतलब भूखमरी में भारत जो है पीछे होता जा रहा है। इसका मतलब भारत में भूखमरी जो है बढ़ती जाती है। एक साल की तुलना में अगर बात कही जाए 7 अंकों की गिरावट आई है, माइनस सेवन, दो हज़ार अठारह में 133 था और अब हो गया है 140। तो ये जो है, सॉरी, ये खुशहाली का है ग्लोबल हैप्पीनेस इंडेक्स, और एक होता है जी एच I A भी होता है और एक जी एच I होता है ग्लोबल हंगर, उसमें भारत का स्थान 103 है। अगर भूखमरी की बात कही जाए तो ये अभी 2019 का रिपोर्ट नहीं आया है, लेकिन 2018 का रिपोर्ट 103 है और खुशहाली का रिपोर्ट 140 है। इसमें भारत 7 स्थानों की गिरावट के साथ 140 स्थान पर पहुंच गया है।
चलिए देखते हैं ये क्वेश्चन। ये क्वेश्चन मैं आपको नहीं बताऊंगा, ये क्वेश्चन आपको कमेंट करके बताना। और देख, मैं देखता हूं कि आप लोगों ने ये वीडियो कितने सीरियसली देखा है। तो कजाकिस्तान की राजधानी अस्ताना, जो पहले अस्ताना राजधानी था कजाकिस्तान की, अब वहाँ की राजधानी क्या हो गई? मैं आपको ऑप्शन पढ़ के बता दे रहा हूँ कि नूर सुल्तान, बगोटा, नज़रबायोव, अमरान, ये चार ऑप्शन है। आपको कमेंट करके बताना है कि कजाकिस्तान की राजधानी अब क्या हो गई है। ये अंतर्राष्ट्रीय समसामयिकी है जो कि बहुत महत्वपूर्ण है। आपसे किसी भी एग्जाम में national and international current affairs की बात कही जाती है, आपके सिलेबस में लिखा होता है राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय और प्रादेशिक करंट अफेयर्स यानी समसामयिकी। तो ये 2019 में अस्ताना की राजधानी जो कजाकिस्तान की राजधानी अस्ताना थी उसको बदलकर क्या कर दिया गया, आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। ऑप्शन है नूर सुल्तान, बगोटा, नज़रबायेव और अमरान। तो मैं बहुत तेज़ी तेज़ी बोलता हूँ, मैं ये सोचता हूँ कि वीडियो जितनी जल्दी हो सके, जितना कम में आपका काम हो सके और मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा बता सकूँ कम समय में, आपका समय बच जाए, तो इसके लिए बहुत प्रयासरत मैं रहता हूँ। मैं आपके लिए सुबह शाम अपने हैंडराइटिंग से क्वेश्चन को लेकर आता हूँ, ना कि इसमें कोई एडिटिंग है। तो आप लोग जैसा कि देख रहे होंगे The Fire Study by Shivam Verma, तो मैं ही हूँ शिवम वर्मा। तो प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को आप लोग अपने चैनल समझ के सब्सक्राइब कीजिए और जितना ज़्यादा हो सके उसको शेयर कीजिए। बेल आइकन को आप लोग दबा दीजिए, घंटी को अगर नहीं दबाएंगे तो आप लोग जान नहीं पाएंगे वीडियो कब अपलोड हुई। तो इसलिए सुबह ग्यारह बजे और रात को नौ बजे वाली वीडियो देखने के लिए घंटी को भी दबाएँ। चैनल को जैसे सब्सक्राइब करेंगे तुरंत घंटी बन के आ जाएगी, उसको भी एक बार प्रेस कर दीजिए। तो इससे आपका बहुत फ़ायदा होने वाला है। प्रतिदिन आपको दो से तीन नंबर का जो मार्क्स मिलना तय है वो तो तय ही है, इसके बाद आपका जो सुधार होगा, जो आपका क्षमता बढ़ेगी, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, उस पर आप दस दिन बाद देखिएगा अपने दोस्तों से फिर ताव में आके पूछने लगेंगे ये बताओ वो बताओ, और डिस्कस करने में बहुत मज़ा आएगा आपको। तो ठीक है, आज, आज के लिए हम वीडियो का समापन यहीं करते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल The Fire Study को सब्सक्राइब कीजिए। और आसपास अपने साफ सफाई रखिए, डेंगू और मलेरिया की बहुत ज़्यादा जो है फैल रहे हैं इस समय। खाने पीने पर ध्यान दीजिए, स्वास्थ्य बना के गर्मी से बच के रहिए और अपने अच्छे से पढ़ाई कीजिए। तो ठीक है दोस्तों, बाय बाय, अलविदा, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।